हम एक सीनियर सिटीजन चंडीगढ़ के कंप्लेंट लेके आए थे हमारे पास जो Dating ऐप इस्तेमाल करते वक्त ऑलमोस्ट साढ़े सोलह लाख अपना खो के आए थे यहाँ पे। जी, जो भी ऐसा ऐप्स जो एस्कॉर्ट्स ढूँढने वाले या जैसा Dating ऐप्स यूज़ करने वाले हैं, उनमें से ये लोग फेक प्रोफाइल्स बना लेते थे पहले। तो कुछ मतलब रैंडम सोशल मीडिया साइट से कुछ फोटोज निकाल के लड़कियों का लगा के नंबर्स दे देते थे। तो उस नंबर्स पे जैसे कॉल होती थी ट्रैप कर लेते थे। अदरवाइज आल्सो इनके पास डेटा मिलता था नंबर्स, तो रैंडमली ये लोग ये bulk SMS sending machine के द्वारा मैसेजेस मैसेजेस भिजवाते थे।
Cyber Crime के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ मामले दर्ज कर पुलिस को सफलताएँ भी हासिल हुई हैं। कई गिरफ्तारियाँ पिछले दिनों में देखी गई हैं। साइबर जो ठगी की काफी ज्यादा शिकायतों के बाद कई गिरफ्तारियाँ इस मामले में हुई है। Dating ऐप के मामले जिसकी शिकायतें बढ़ी हैं, जिसको लेकर जो ठग हैं वो किस तरह से लोगों को जाल में फंसाते हैं और उसके बाद Dating ऐप की या बातें करके और किस तरह से पैसों की ठगी करते हैं, ये पूरा मामला सामने आया था। और साइबर सेल लगातार लोगों को अवेयर करती है। इस एक Dating ऐप का मामला सामने आया था जिसमें एक रिटायर्ड ऑफिसर से करीब साढ़े सोलह लाख की ठगी की गई थी। हालाँकि इस पूरे मामले को सुलझाते हुए साइबर सेल ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है। वेस्ट बंगाल से गिरफ्तारी की गई है। पूरा मामला क्या था, हमारे साथ सीनियर ऑफिसर हैं। सर, लगातार लोगों को अवेयर किया जाता है आपकी तरफ से, लगातार अवेयरनेस कैंपेन लगाए जाते हैं, लेकिन साइबर जो क्राइम का दायरा है वो पिछले दिनों में काफी बड़ा है। ये Dating ऐप का मामला आया था साढ़े सोलह लाख का, इस ये पूरा मामला क्या था और इसमें किस तरह से इन्वेस्टिगेशन करते हुए वेस्ट बंगाल तक पहुँची पुलिस?
जी, हम एक सीनियर सिटीजन चंडीगढ़ के कंप्लेंट लेके आए थे हमारे पास, जो Dating ऐप इस्तेमाल करते वक्त ऑलमोस्ट साढ़े सोलह लाख अपना खो के आए थे यहाँ पे। तो उसमें हमने एफआईआर रजिस्टर करी, एफआईआर दो नंबर एफआईआर। इसमें हमारा जो मल्टीपल अकाउंट्स में पैसा गया था विक्टिम का, तो अकाउंट्स का बैंकों से हमने स्टेटमेंट्स वगैरह लिए, बाकी जिन नंबर से बात करते तो उनकी भी अकाउंट से सॉरी नंबर से एनालाइज करके हमने ये पाया कि ये लोग कोलकाता से ऑपरेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले एक अकाउंट्स प्रोवाइड कराने वाला ऐसा कॉल सेंटर का एक बंदे को पकड़ा था हमने, दत्तात्रेय कुंडू करके, वो पहले जेसी जा चुका है। तो उसी का हम लोग आगे बढ़ते हुए इन्वेस्टिगेशन को कैरी किया था। जो फर्दर लीड्स अभी आया तो और एक बिगर टीम भेजा था अभी हाल ही में हमने। तो उसमें जो मेन अक्यूज था कृषानु आचार्य करके, तो इसको हमने अभी अरेस्ट किया है। ये कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट है, वही कोलकाता से। इसके पास से काफ़ी चीज़ें बरामद भी हुए हैं, जैसा पच्चीस के आसपास mobile phones, different different T S Ps का सिम कार्ड्स एंड एक बल्क एसएमएस सेंडिंग मशीन भी मिला है इसके पास से।
ओके।
ये एक ऑर्गेनाइज तरीके से कॉल सेंटर ही रन करते थे ये लोग, लड़कियों को भी रख के स्वीट टॉक करके ट्रैप करने के लिए वो भी करते थे ये लोग। तो ये Dating ऐप्स वाला एक पहले भी कर रखे हैं, तो this is another success that we have got.
इनकी सर मोडस ऑपरेंडी कैसे होती थी, ये किस तरह से जाल में फंसाते?
जी, जो भी ऐसा ऐप्स जो एस्कॉर्ट्स ढूंढने वाले या जैसा Dating ऐप्स यूज करने वाले हैं, उनमें से ये लोग फेक प्रोफाइल्स बना लेते थे पहले, तो कुछ मतलब रैंडम सोशल मीडिया साइट से कुछ फोटोज निकाल के लड़कियों का लगा के नंबर्स दे देते थे।
ओके। ओके।
तो उस नंबर्स पे जैसे कॉल होती थी ट्रैप कर लेते थे। अदरवाइज आल्सो इनके पास डेटा मिलता था नंबर्स, तो रैंडमली ये लोग ये बल्क एसएमएस सेंडिंग मशीन के द्वारा मैसेजेस भिजवा, मैसेजेस भिजवा, भिजवाते थे। उसमें वही थोड़ा सा मतलब आपके नज़दीक में ही आपको अवेलेबल रेट्स में ये मिल जाएंगे, उस टाइप से ये लोग एंटाइसिंग एड्स होती थी वो।
ओके।
तो उस जाल में जो भी फंसते थे, पहले ये जो कॉल सेंटर बना रखा था, तो दो तरीका था बेसिकली, Dating ऐप्स में नंबर्स को कॉल करने वाले भी थे एंड ये लोग पुश करके जो नंबर्स देते थे एसएमएस के जरिए, वहां से भी ये लोग कॉल करके फंसते थे।
हम्म। हम्म। ओके।
तो स्वीट टॉक करके ये लोग जब ट्रैप में फंसा दिया है, फिर बोलते थे थोड़ा सा और अच्छा ये है, मिलना है तो इतना पैसा लगेगा, तो और बात करना है और अच्छा प्रोफाइल वालों से बात करना है तो और पैसा लगेगा।
ओके।
उस टाइप से कंटिन्यूस ये करके इनसे साढ़े सोलह लाख ले लिया इन्होंने।
ओके।
तो ऐसा और भी मामले हो सकते हैं, हमारा नॉलेज में तो ये आया है। हम लोग और भी देख रहे हैं इनकी आईएमईआई एनालिसिस वगैरह से।
सर, लोगों को किस तरह से अवेयर करते हैं, क्योंकि इस तरह से Dating ऐप, इस तरह से जो एप्लीकेशन है, तो किस तरह से लोगों को अवेयर किया जाता है साइबर सेल?
जी, हम तो रेगुलरली हमारे साइबर स्वच्छता मिशन जो के तहत आप भी जानते हैं इसके बारे में, रेगुलरली हमारा सोशल मीडिया पोस्ट्स भी है। हम लोगों का साइबर स्वच्छता को लेके जो यहाँ पे एक मुहिम चलाया हुआ है हमने तीन चार साल से, तो लगातार एवरी डे बेसिस पे सिटी में हम लोगों का जो साइबर स्वच्छता वैन भी चलती है, पॉम्पलेट्स बांटते हैं हम लोग, मीडिया में भी जैसा आज भी देख सकते हैं आप, अखबारों में भी आया है हमारा ऐड भी। तो ये लगातार मुहिम चल रही है। इसके बावजूद भी कुछ ह्यूमन जो वीकर इमोशंस है जैसा उसको ये लोग यूज करके साइबर क्रिमिनल्स जो है तो पब्लिक को चीट कर रहे हैं।
डिप्टी साहब, एक चीज और सामने आई है कि जो एज्ड होते हैं या फिर जो रिटायर्ड पर्सन होते हैं, क्योंकि एक और मामला सामने आया था करीब 18-19 लाख रिटायर्ड जो Chandigarh Police के इंस्पेक्टर थे उनको भी निशाना बनाया गया। वो पूरा मामला क्या था, उससे कैसे बचे जाए?
जी आ, ये इंस्पेक्टर रिटायर्ड हमारा Chandigarh Police के ये मामला है, ये पेंशन रिलेटेड ये है। इसमें एक अक्यूज जो है अपने आप को ट्रेजरी ऑफिस का बताते हुए इनको कॉल किया, इनको बोला आपका लाइफ सर्टिफिकेट पेंडिंग है, उस तो उसके ऊपर थोड़ा सा डाउट्स है, उसको वेरिफिकेशन करना है, उस टाइप से उनको बातों में लगाया। तो एंड एक रिमोट एक्सेस एप्लीकेशन वगैरह डाउनलोड करवाया इनसे, उसके ज़रिए इनके पास जो भी सेविंग्स था उसको उन्होंने साइफन ऑफ कर दिया।
ओके,
ऑलमोस्ट ये भी 18-19 लाख का है और ये काम चल ही रहा है इसमें। तो बेसिकली दो ही अरेस्ट हुआ है पहले, ये भी वेस्ट बंगाल के ही
ये भी सर वेस्ट बंगाल से ही? सर ये पूरा गढ़ या कह सकते हैं कि पूरा नेक्सस वेस्ट बंगाल से चल रहा है या कोई पर्टिकुलर एरिया है?
जी। पर्टिकुलर एरिया तो हमारे जो अरेस्ट हुए हैं, एक केशतोपुर करके जगह है वेस्ट बंगाल कोलकाता में, तो वहाँ से ये सारे हुआ है।
ओके
वहाँ पे हमें ये भी पता चला है वहाँ पे फेक सिम कार्ड्स, ये अपना मतलब मल्टीपल अकाउंट्स जो म्यूल अकाउंट्स है, बाकी ऐसा कॉल सेंटर वाले भी वहाँ पे काफ़ी ऑपरेट करते हैं ऐसा।
ओके ओके,
तो इसमें भी हमारा यही है कि अवेयरनेस के लिए दोबारा मैं कहना चाहूँगा दोनों में कि ऐसे मतलब इसमें एंटाइसिंग इसमें फंसे ना, एंड जो भी ऐसे कॉल आता है, मैसेज आता है, वेरीफाई करे प्रॉपर थोड़ा सा, तो जल्दबाजी में आके ऐसा इसमें गवा ना गवाए।
यानी पूरा वेरीफाई किया जाए, ठीक है, अपनी मेहनत के पैसे जो है वो ना दे। बिल्कुल, तो बिल्कुल जैसे सर ने बताया कि बहुत जरूरी है, क्योंकि इस तरह से मामले जैसे दो एग्जाम्पल बड़े एग्जाम्पल दिए और लाखों की ठगी हुई है। एक रिटायर्ड ऑफिसर थे, दूसरे भी रिटायर्ड ऑफिसर हैं, एक में Dating ऐप के जरिए, क्योंकि ये Dating ऐप का पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी पुलिस के पास ऐसे मामले आ चुके हैं और इसमें गिरफ्तारियां भी हो चुकी है। लेकिन किस तरह से लोगों को अपने बातों में आकर ठगा जाता है और लोग ठग जाते हैं, उसके बाद पुलिस को शिकायत देती है, उससे पहले ही अवेयर होना बहुत जरूरी है। और बार बार साइबर सेल Chandigarh Police की Cyber Crime इन चीजों को करती है। और ये ये एक पूरा इक्विपमेंट है, ये इक्विपमेंट पुलिस ने आ, सीज किया है, रिकवर किया है उनके पास से। और बड़ा हैरान कर देने वाली बात है कि एक ही टाइम में इसके सिम, जहां सिम स्लॉट, ये 512 सर, 512 सर, इसका मेन काम क्या होता था? इसी से वो सारा ऑपरेट करते थे,
जी, ये बल्क एसएमएस सेंडिंग मशीन था। इसमें ये लोग जो एसएमएस ड्राफ्ट कर लेते थे, एट ए टाइम पे 512 एसएमएस जा सकता है, 512 सिम्स है एक दिन में। इसको हम इंट्रोगेशन में ये भी पता चला हम ऑलमोस्ट अस्सी हज़ार से लेके एक लाख एसएमएस भी भेजते थे। तो
यानी अलग अलग सिम इसमें डालकर मैसेज सेम ही होता था।
जी मैसेज सेम ही होता था इनका। एक्चुअली टावर का तीन तरीके के एसएमएस भेजते थे, हमें ये पता चला। एक Dating वाला था, दूसरा इंश्योरेंस फ्रॉड का लेके भी भेजते थे ये लोग, इंश्योरेंस का कुछ पॉलिसी वगैरह का इशू है करके। दूसरा आपका टावर्स का और क्रेडिट कार्ड्स का भी ये लोग बेचते थे।
ठीक है, तो ये बिल्कुल जैसे सर ने बताया, और ये मशीन जो है रिकवर की गई है चंडीगढ़ साइबर सेल की, जो Cyber Crime है उनकी तरफ से ये पूरी टीम, और ये 512 इसमें सिम स्लॉट्स बने हुए हैं, अलग-अलग नंबर से ये सिम डालकर मैसेज यानी एक साथ 512 जो मैसेज हैं वो भेज सकते हैं, और इसी से पूरा काम चल रहा था और किस तरह से ठगी की जा रही थी।
जी।
एक पूरा सा-, एक पूरा कॉल सेंटर बनाया हुआ था जिसमें लड़कियां भी रखी गई थी जॉब के लिए, उनको पे किया जाता था और वही कॉल करती थी लोगों को Dating ऐप के बारे में या किस तरह से। ये सारी चीजों को लेकर अब पुलिस टेक्निकल कई चीजों का खुलासा कर रही है। कई मोबाइल रिकवर किए गए हैं, 25 से भी ज्यादा मोबाइल रिकवर किए गए हैं और पूरी टीम साइबर सेल की पूरी टीम लगातार लगी हुई है। क्योंकि जैसे सर ने बताया कि Dating ऐप के साथ साथ जो, अ, पेंशन का फ्रॉड हुआ था वेस्ट बंगाल से भी, वो भी वहां से गिरफ्तार किए थे और कई चीजें वहां पर चल रही हैं, किस तरह से कॉल सेंटर किए जा रहे, अ, चल रहे हैं, ठगी पूरी की जा रही है और उसको लेकर लगातार पुलिस इसमें गिरफ्तारियां कर रही है और कई खुलासे इसमें, अ, पुलिस द्वारा किए गए हैं कि किस तरह से लोगों के साथ ठगी की जाती है, किस तरह लोगों को लुभावने जो है दावे करके उनके साथ ठगी की जाती है, अलग-अलग अकाउंट्स में पैसे डलवाए जाते हैं। चंडीगढ़ से कैमरामैन संदीप कुमार के साथ मनोज राठी, News18 Punjab.